नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका News Store24 में। तो आज हम बात करने वाले हैं Diabetes In Children के बारे में। Diabetes In Children, कोविड की वजह से हो रही डायबिटीज, बच्चों में भी ये खतरा आया सामने। तो दोस्तों, इसके बारे में पूरी जानकारी लेने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और क्लिक करें बेल आइकन पर। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। Coronavirus केवल डायबिटीज से ग्रसित लोगों के लिए ही घातक नहीं है, बल्कि ये कई लोगों को डायबिटीज की समस्या भी दे रहा है। अमेरिका के वेटरन्स अफेयर्स सेंट लुइस हेल्थ केयर सिस्टम में क्लिनिकल एपिडोमोलॉजी सेंटर के निर्देशक जियाद अल अली ने बताया कि शुरुआत में यह विश्वास करना कठिन था कि कोविड के कारण ऐसा हो सकता है। Coronavirus की कई लहरों ने देश को ही नहीं बल्कि विश्व को भी झंझोर कर रख दिया है। इस बीच वैश्विक स्तर पर डायबिटीज लोगों के लिए घातक साबित हो सकती है। कहा जा रहा है कि डायबिटीज को बढ़ावा देने वाले फैक्टर्स अभी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं है। हालांकि कुछ डॉक्टरों को संदेह है कि Coronavirus पैंक्रियाज के साथ साथ इंसुलिन बनाने वाली ग्रंथि को भी नुकसान पहुंचा सकता है। कोरोना काल के चलते लॉकडाउन की वजह से लोगों की जीवन शैली में कई बदलाव आए हैं, जैसे समय पर डॉक्टर से संपर्क न होने पर बीमारी का देर से पता लगाना। ऐसे में बीमारी का खतरा ज्यादा बढ़ सकता है। वैज्ञानिकों के अनुसार कुछ बच्चों में Coronavirus के हल्के लक्षण पाए जाने पर भी उनमें डायबिटीज की शुरुआत तेजी से हो सकती है। महामारी के शुरुआती दिनों में Coronavirus को विशेष रूप से फेफड़ों की बीमारी माना जाता रहा है। Coronavirus शरीर के कई अंगों और शारीरिक प्रणालियों को खराब करने की अपनी क्षमता के लिए तेजी से पहचाना जाता है। ऐसे में कोरोना से पूरी तरह से ठीक होने पर भी 10 में से एक मरीज में इसके लक्षण लगातार बने रहते हैं। मेटाबॉलिक संबंधी समस्याओं में भी कभी-कभी इंसुलिन की उच्च खुराक की आवश्यकता होती है। इससे व्यक्ति में डायबिटीज का खतरा विकसित हो सकता है। शोध के अनुसार जो लोग पहले से डायबिटीज से जूझ रहे हैं उनमें से कई लोगों में सूजन देखी गई है। डायबिटीज एक ऐसी बीमारी है जिसमें शरीर पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन का उत्पादन या उसका ठीक से उपयोग करने में विफल रहता है। ये इंसुलिन हार्ट स्ट्रोक और गुर्दों की विफलता से लेकर पैर में अल्सर और अंधेपन के खतरे को पैदा कर सकता है। अल एली और उनकी टीम ने अमेरिका में वेटरन्स अफेयर्स विभाग के राष्ट्रीय स्वास्थ्य देखभाल डेटाबेस के साक्ष्य पर आधारित पहली बार इस प्रभाव को महसूस किया था। उन्होंने पाया कि कोविड संक्रमण से बचे लोगों की तुलना में कोविड से ठीक हुए लोगों में छह महीनों के अंदर डायबिटीज होने की संभावना लगभग उनतालीस प्रतिशत अधिक थी। प्रत्येक एक हजार कोविड मरीजों पर छह लोगों में डायबिटीज होने का खतरा है। अल अली के अनुसार अमेरिका में सर्दियों के दौरान एक लाख तीस हजार से ज्यादा Coronavirus से संक्रमित मरीजों को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। विश्व स्तर पर 15.3 करोड़ से ज्यादा लोग Coronavirus से संक्रमित हुए हैं। इसमें भारत के 2 करोड़ से ज्यादा लोग शामिल हैं। चीन के बाद भारत एक ऐसा देश है जहां सबसे ज्यादा लोग डायबिटीज से पीड़ित हैं। अल अली का डेटा पिछले महीने नेचर में प्रकाशित किया गया था। इसमें उन्होंने इंग्लैंड के एक अस्पताल में कोविड से संक्रमित पचास हजार मरीजों पर तीन सप्ताह तक अध्ययन किया। इसमें डिस्चार्ज के लगभग 20 सप्ताह बाद उन मरीजों में डायबिटीज होने की संभावना 50% ज्यादा पाई गई। किंग्स कॉलेज लंदन में मेटाबॉलिक और बैरिएट्रिक सर्जरी प्रमुखों फ्रांसेस्को रुबिनो ने कहा, हमें दो महामारियों के टकराव का खतरा दिख रहा है। शोधकर्ताओं ने ऐसे फैक्टर्स खोजे हैं जिनमें कोविड डायबिटीज के खतरे को बढ़ा सकता है। इसमें यह संभावना भी शामिल है कि पैंक्रियाज के इंसुलिन उत्सर्जक बीटा सेल्स या तो वायरस द्वारा या संक्रमण से प्रति शरीर की प्रतिक्रिया से नष्ट हो जाती है। हांगकांग विश्वविद्यालय में पैथोलॉजी के क्लिनिकल प्रोफेसर जॉन निकल्स के अनुसार कोविड मरीजों में डायबिटीज होने की वजहें हैं संक्रमण के प्रति एक्यूट स्ट्रेस रिस्पॉन्स, स्टेरॉयड का अधिक प्रयोग जो ब्लड शुगर लेवल को बढ़ाता है, या केवल डायबिटीज के वो मामले जिनका पहले से पता नहीं लग पाया था। दुनिया भर के लगभग 500 डॉक्टर रुबिनो की डायबिटीज रजिस्ट्री के माध्यम से डेटा साझा करने के लिए सहमत हुए हैं। अब तक रजिस्ट्री के माध्यम से लगभग 350 मामलों को दर्ज किया गया है। इसके अलावा इससे संबंधित मरीजों और माता-पिता के ईमेल के माध्यम से लगभग हर दिन इसकी जानकारी मिल रही है। इस जानकारी के मुताबिक लगभग आठ साल के बच्चे को जिसे दो महीने पहले कोविड हुआ था, उसमें भी डायबिटीज पाई गई। यह कहना मुश्किल है कि कोरोना वायरस से डायबिटीज हो सकती है। मेलबर्न के Baker Heart and Diabetes Institute के उप निदेशक जोनाथन शॉ ने कहा, जनसंख्या आधारित डेटा पर डायबिटीज का पता लगाने के लिए कोविड महामारी के प्रभाव को आंका जा सकता है। इस बीच लॉस एंजलिस के डॉक्टर्स की रिपोर्ट के अनुसार बच्चों में टाइप टू डायबिटीज के नए मामले देखे गए। डायबिटीज का खतरा बढ़ते वजन वाले बच्चे या कम फिजिकल एक्टिविटीज करने वाले बच्चों में ज्यादा देखा गया। उन्होंने पाया कि पिछले साल टाइप टू डायबिटीज के पांच मामलों में से एक को डायबिटीज Ketoacidosis के लिए अस्पताल में भर्ती की आवश्यकता थी। Ketoacidosis में इंसुलिन की आपूर्ति के कारण ब्लड में एसिड का निर्माण हो जाता है। इसके विपरीत 2019 में केवल तीन परसेंट नए मरीजों को इस जानलेवा समस्या का सामना करना पड़ा, जबकि 2020 में किसी भी बच्चे में सक्रिय कोविड नाइन्टीन नहीं था। टाइप वन diabetes autoimmune प्रतिक्रिया के कारण होता है, जो पैंक्रियाज में इंसुलिन बनाने वाली कोशिकाओं को नष्ट कर देता है। कनाडा में डॉक्टरों का कहना है कि महामारी की वजह से टाइप वन डायबिटीज वाले बच्चों की देखभाल में देरी हो सकती है। तो दोस्तों, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो और भविष्य में ऐसी जानकारी प्राप्त करने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।